हेलो दोस्तों हम बात करें आज आपके साहं CSV format के बारे में सीविश्विव फॉर्मेट कॉमा सेपरिटेट फाइल जो होता है उसके बारे में किसी भी Excel फाइल को CSV फॉर्मेट में कैसे कनवर्ड करें उसके लिए हम बात करेंगे सबसे पहले आपने फाइल को देख लें ध्यान है फाइल में फॉर्मेट सब्सी स्थेम होना चाहिए किस भी तरह की प्रॉलम होनी चाहिए यसे इमाल जिए आपने डेट लिखा हुआ है और डेट आपका अजीव सा इसक्रांट में है तो अजीव सा जाएगा या नम्र में हैसे मर्ण की नमपर करने के लिए सेवाइल जाएं यसाेश के अंदर Canadians पर चाहें और यहां जहां पर excel file type में by default excel workbook होता है उसमें आप यहां पर csv format select कर लें अब csv format तीन तरह के यहां पर है एक आपका यह आता है comma delimited utf8 होता है दूसरा आता है comma delimited तीसरा आता है macintosh जो dos के लिए इसके क्या बोलते है apple के laptop के लिए होती है और तीसरा जो इसमें होता है होता है आपका ms-dos के लिए अब जिस आपका कहां भी यूज करना है उसके हिसाब से कर सकते हैं कि generally हम लोग यह utf करते हैं अब इस तरह की तो फाइल होता है comma limit कहां भी यूज होता है जैसे कि किसी अधर databases में data को इंपोर्ट करना हो बहुत साइट databases है जो कि फाइल को आपका CSV format में इंपोर्ट लेते हैं बहुत साइट से बहुत साइसे चीज़ें जहां पी CSV format में लेते हैं तो वहां के लेने के लिए आपको जो है CSV format को convert करना होगा और फिर इसको मैंने सेफ कर दिया सेफ करने के बाद इसको क्लोज कीजिए जिस लोकेशन भी आप सेफ करेंगे वहां जाके देखिए वहां उसी CSV format में फाइल बन जाएगी उसका आइकन चेंज हो जाएगा देखिए रहा इसके देखिए Microsoft Excel, separated value इस तरह से चेंज कर सकते हैं इस तरह की Excel की पूरी details वीडियो के लिए आप मेरे साथ बने रहा सकते हैं मैं चैनल पर हम यहां पर बहुत सारे क्रिकी वीडियोज अपलोड करते हैं साथ में अब चाहते हैं मेरे साथ online class लेगा तो मेरे साथ जूड सकते हैं मैं नंबर प्रदिक्रा है जहां पर live interactive one-to-one class हम लेते हैं साथ में अगर आप मेरे मोवाइल आप डाउनोड करेंगे जिसका लिंक डिस्केशन बॉक्स में दिया हुआ है इससे क्या होगा कि आप मेरे सारे वीडियो जो है तो online class भी ले सकते हैं और आप हमारी एप के अंदर वीडियो class भी ले सकते हैं with telephonic support तो फटा फट लॉगिंग कीजिए एप को download कीजिए मुझे call कीजिए Thank you